साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हिन्दी_को_अंग्रेजी_में_लिखना_सीखें के आज के इस वीडियो में हमने आपको हिन्दी के बिना मात्रा के तीन अक्षर वाले शब्दों को अंग्रेजी में लिखना बताया है। यहाँ पर हमने शब्दों को अलग-अलग रंगों से लिखा है, यानी कि जो शब्दों में अक्षर हैं इनको अलग-अलग रंगों से लिखा है ताकि आपको यह समझ होती रहे कि हिन्दी के किस अक्षर के लिए अंग्रेजी के कौन-कौन से अक्षर प्रयोग में लाए जाते हैं। और साथ ही हम आपको इन सभी शब्दों को अंग्रेजी के छोटे अक्षरों में भी लिखना बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा शब्द है कमल। कमल क के लिए के ए लिखा गया और माँ के लिए एम ए और ला के लिए एल। इसी तरह से ये सभी अक्षर लिखे गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। कमल को अंग्रेजी के छोटे अक्षरों में लिखना बताते हैं आपको। के ए एम ए एल। ये तो छपाई वाले छोटे अक्षर हो गए, और हाथ से लिखाई वाले छोटे अक्षर इस तरह होते हैं। लिखेंगे के ए एम ए एल, ठीक है, कमल लिख गया। और अगला शब्द हमारा है मटर। एम ए टी ए आर मटर। मटर को लिखेंगे हम लोग एम ए टी ए आर मटर, ठीक है। और लिखावट, हाथ से लिखावट वाले अक्षर में लिखेंगे एम ए टी ए आर, ठीक है, मटर हो गया। अगला शब्द हमारा है कलश। कलश के लिए के ए एल ए एस एच, तो लिखेंगे हम लोग के ए एल ए एस एच कलश। और हाथ से लिखावट वाले में के ए एल ए एस एच कलश, ठीक है। अगला शब्द हमारा है हवन। हवन के लिए एच ए वी ए एन हवन, एच ए वी ए एन लिखेंगे एच ए वी ए एन हवन, ठीक है। अगला शब्द हमारा है कनक। कनक के लिए के ए एन ए के कनक, के ए एन ए कनक, ठीक है, के ए एन ए के कनक। अगला शब्द हमारा है चमन। चमन के लिए सी एच ए एम ए एन, तो सी एच ए एम ए एन, सी एच ए एम ए एन चमन। अगला शब्द हमारा है पलक, पी ए एल ए के, P A L A K, पलक। लिखेंगे हम लोग P A L A के, ठीक है, पलक। और अगला शब्द हमारा है अगर। अगर के लिए लिखेंगे हम लोग ए जी ए आर, अगर, ठीक है, और ए जी ए आर, अगर, ठीक। अगला शब्द हमारा है अमन। अमन के लिए ए एम ए एन, ठीक है, अमन। अमन लिखेंगे ए एम ए एन, हाथ से लिखावट वाले में लिखेंगे A M A N, Aman. और अगला शब्द हमारा है पवन। पवन के लिए P A V A N, इस तरह से भी, लेकिन इस तरह बहुत कम लिखा जाता है। चलन में है डब्ल्यू, डब्ल्यू भी, डब्ल्यू से वा लिखा जाता है और वी से वा लिखा जाता है, लेकिन डब्ल्यू ही ज़्यादातर लिखा जाता है। तो लिखेंगे W P A W A N, ठीक है, P A W A N, ठीक है। और छोटी अंग्रेजी में लिखेंगे, यहाँ पे लिख देते हैं हाथ से लिखने वाली अंग्रेजी में P A W A N, ठीक। अगला शब्द हमारा है लगन। लगन के लिए L A ji A N लिखेंगे हम लोग, L A G A N, L A G A N, लगन, ठीक। अगला शब्द हमारा है लहर, L A H A R, L A H A R, लहर, ठीक है। और हाथ से लिखावट वाले अक्षरों में L A H A R, लहर। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिन्दी_को_अंग्रेजी_में_लिखना_सीखें के अंतर्गत तीन अक्षर वाले बिना मात्रा के शब्दों को अंग्रेजी में लिखना सीखा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपने हमारे साथ साथ लिखने का अभ्यास किया होगा। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।